नमस्कार दोस्तों, आज याई 13 जन्वरी 2017 का जो हमारा प्लिम फोकुस न्यूज डिसकेशन है, उसमें से देख लेते हैं कौन तो जो न्यूज इंपोर्टेंट है देखें सबसे पहले जो न्यूज रिलेटिड है वो C.A.P.F से रिलेटिड है C.A.P.F में जो एसिस्टेंट कमांडर होते हैं, उसका सेलेक्षिन आपने देखा होगा, UPSC करती है, संग लोग सिवा आयोग तो देखें, इनका C.A.P.F के जो फोर्सिस होती है, कई बार इनका आरोप रहता है, कि जिस परकार किसी विधाएं या आर्मी परस्नेल को दी जाती है, उस परकार किसी विधाएं हमें नहीं दी जाती हमारे साथ बेदभाव किया जाता है और कई बार इनका यह भी आरोप रहता है कि जो हमारा हेड होता है CRPF Forces का जो हेड होता है वो IPS होता है All India Service से होता है और उनके बीच का किसी परसनल को हेड पर तोर पर नहीं चुना जाता है seniority के हिसाब से कई बार यह भी कहते हैं कि देखिए हमें नकसल पर भावी चेतरों में जैसे CRPF का example दिया जाता है कि state police के साथ में मिलके लड़ना पड़ता है नकसल से तो state police हमारे साथ अच्छे से coordinate नहीं करती और इस तरह से हमारी काफी casualties होती है तो अभी क्या है देखिए अभी यही है पूरे कि government की वज़े से इनको allowances नहीं मिल पा रहे हैं तो इस तरह की चीज़े important नहीं है आपको यह पता होना चाहिए कि CAPF में कौन-कौन सी forces आती है और कौन सी ministry के अंदर आती हैं तो सबसे पहले तो याद रखिएगा देखिए Ministry of Home Affairs के अंदर आती हैं जयसे Army Ministry of Defense के अंदर आती है और CPF Ministry of Home Affairs को report करती है तो याद रखिएगा कौन कौन सी इसके अंदर आती है देखिए BSF इसके अंदर है CRPF CIS आपने देखा होगा कि जो Industrial Complexes की सुरक्सा करती है जैसे कि Sale, PSU's जो होते हैं और CRPF को तो कहीं भी यूज कर सकते हैं जैसे Elections में या फिर कहीं भी BSF mainly borders पे Pakistan और Bangladesh के border में तो इसी तरह से यह चाइना बॉर्डर पे HITBP जो इस सारा आपको थोड़ थोड़ा पता होना चाहिए इसके बारे में एक दूसरी भी forces है जिसको गहते है paramilitary forces तो कोई आप से पूछ ले कि CPF के बीच में और paramilitary forces के बीच में या जो parliamentary forces हैं उनके बीच में और जो CPF हैं Central Armed Forces हमने अभी डिसकस करी Central Armed Police Force इन दोनों के बीच में difference है क्या तो देखें ये तो किसी act में define है नहीं कि paramilitary forces actually होती क्या है लेकिन ये ऐसी forces हैं जो वैसे तो देखें होम मिनिश्टरी को ही report करती हैं लेकिन ये इन से अलग है ये और इसमें दो इतरे की forces आती है एक है Assam Rifles और एक Special Frontier Force और जिनकी इनों ने वो भी दी है वो तो संख्या तो जुरूरी है नहीं ये देखें दोनों मिनिश्टरी को form of air को report करती है लेकिन एक जो चीज ये है कि ये आर्मी के disposal के लिए है मतलब आर्मी इनको अपने हिसाब से यूज कर सकती है जहां भी आर्मी को जुरूरत है जैसे Assam Rifles को आपने देखा होगा कि आर्मी वहाँ पर जो हमारा North East का border है वहाँ पर इस्तिमाल करती है और यहाँ पर देखिए यहाँ पर नीचे देखिए led by the Indian Army Officers यहाँ पर नीचे भी है led by the Indian Army Officers तो इसलिए साथ जो यहाँ पर लिखा है led by the Indian Army Officers इसलिए हम कह सकते हैं कि यह जो paramilitary forces अलग हैं CAPF से वो तो उसको तो central government अपने हिसाब से यूज करती है यह आर्मी इनको यूज करती है लिए थोड़ा सा example ही हो सकता है जो air chief है उन्हों देखिए अकेले MiG-21 को उड़ाया तो यह ethics में यूज कर सकते हो led by the example और हमें भी कल को ऐसे ही करना है अगर कोई भी civil servant हो वो led by the example है देखिए इसमें क्या case है MiG-21 के काफी आरोप लग रहे थे कि यह जो MiG-21 है खत्रे भरा जहाज है एर्क्राफ्ट है इसको उड़ाया नहीं जा सकता क्योंकि देखिए काफी से crash हुए है और काफी जाने गई है तो एक तरह से भरोसा दिलाने के लिए एरफोर्स के जो चीफ है उन्होंने अकेला ये उड़ाया कि देखिए बिल्कुल सुरक्सी था आप डरिये मत और इस तरह की safety का हमें पूरा ख्याल है तो led by the example हम कुछ करेंगे तो उसका पूरा फरक administration पर पढ़ता है हमारे subordinates पर पढ़ता है आगे देखिए right to education में एक review की बात की गई है निटी आयोग द्वारा आप हमने वो सब issue discuss कर लिया था जिसमें detention और non detention issue की बात थी तो फिर से देखिए right थोड़ा से देख लेते हैं इसमें statuary act है एक तो हमेज़ा यह आद रखिएगा 2009 में आया था और free और compulsory education के लिए था 6-14 साल के बीच में तो 1 April 2010 से यह force में आ गया था इसमें जो private schools हैं उसमें भी देखिए 25% जो seats है वो गरीब लोगों के लिए आरक्सीत रखने का प्रावधान था और अब यह state की जिम्मेदारी थी इस act में की state ensure करेगा कि सबी जो बच्चे हैं इस age के बीच में उनको education मिले तो अब इसमें जो बाद में change करके तो detention policy आई थी अब उसमें change करने की बात कही थी आपने देखा था कि TSR Supermaniam की जो committee आई थी उसने भी कहा था कि जो detention और no detention की policy उसके बीच में विवाद था कि कुछ लोग कह रहे थे कि देखिए जिस आपसे no detention की policy है इससे काफी नुकसान ह हुआ है बच्चे आलस मान जाते हैं और पढ़ते नहीं है अच्छे से तो वह सारे points हम discuss कर चुके हैं आगे देखिए वही थोड़ा सा whistleblower का act था whistleblower का act देखिए 2011 में पास हुआ था एक तरह का mechanism यह provide करता है whistleblower होते कोन है whistleblower आपको पता ही होगा किसी भी government department में देखिए कोई employee कोई normal employee जिसने देखा कि वहाँ पर government department के अंदर corruption चल रहा है तो वह क्या करता है अगर उसने दोनों case में हो सकता है वैसे तो अगर वह employee government का ही government organization में corruption को देख के सब कुछ मीडिया के सामने ले आता है या फिर social media में डाल देता है कुछ भी करता है यानि public के सामने वो रख देता है अपनी बात को और उस government department में हो रहे है corruption पर इस चीज़ को कहते है देखे whistle blowing मलब अंदर काई कोई आदमी जो काम कर रहा है उसने whistle blow कर दी city मार दी कि देखे यहां पर corruption हो रहा है अब देखे काफी बार ऐसा होता है दोनों plus और negative में इसके points बनते हैं सतिंदर दूबे का एक case था 2001 के अटीन के आसपास था सतिंदर दूबे ने क्या किया था देखे अब वहाँ पे वो एक engineering service में थे और highway authority में थे कुछ वहाँ पे highway निर्मान में कुछ दानले बाजी चल रहे थी तो इन्होंने यह whistleblower बन गए और इन्होंने letter लिखा CVC को आगे जाके वाजबे इस सरकार के बात की बात है यह तो देखे इन्होंने साफ साफ लिखा था कि मेरा नाम आप disclose प्लीज मत कीजेगा क्योंकि मेरे जान को खत्रा हो सकता है लेकिन जो अधिकारी थे उपर CVC के या फिर जो भी जिन्होंने भी इस case को handle किया उन्होंने उस letter को release कर दिया किसके नाम से letter हुआ है उसके नाम उन्होंने disclose कर दिया और higher authorities को भेज दिया जो highway जो national highway authority of India उनके higher authorities को इससे दो देखिये उनका नाम सब को पता लग गया और सही में उनकी बाद में जान चली गई थी तो काफी इस पे हंगावा हुआ था सतेंदर दूबे के case में यह हम लिखते भी है ethics में का काफी example का use करते हैं उनका सतेंदर दूबे का हम integrity में भी इस्तेमाल करते हैं क्योंकि high integrity थी उन्होंने corruption को tolerate नहीं किया letter लिखा उनका whistle blowing में भी हम नाम लिखते हैं तो थोड़ा सा यह बताने के लि इकोसिस की गई थी लेकिन अभी सुप्रीम कोट में यह case था कि government अभी इस act को जो whistleblowing act 2014 में आया था यह उसको government dilute करना इकोसिस कर रही है आगे यह भी हमनेगी काफीका k שנ चुके हैं जली काटू जली काटू देखें पॉंगल आ गया है अकाल के मौख में ऑर मकल के मौके पर जली काटू झो खेल है इसके खेला जाता है और इसमें जो बूल होता है उसको गले से लेगासिए है और उमीलाडू में यह क सकते हैं और प्रिलीम में भी इसका question मनता है, indirect question आ सकता है कि किस प्रकार से जो relate कीजिए, जलिकाटू, पॉंवल इस तरह से भी indirect question भी दे सकते हैं, जलिकाटू, तमिलाडू, कुछ match the following इस तरह का आ सकता है, देखें इसमें क्या होता है, कि एक temple bull होता है, उसको ज़्यादा व हमारा first telecom player ATAL है, जिसने payment bank की स्थापना की थी, और joint venture है ATAL के बीच में, और Kotec Mahindra के बीच में, और यह कह रहे हैं, देखें हम 7.25 की percent से हम deposit जो interest rates देंगे, deposit पे saving account के अंदर में, हमारे लिए important यह है कि payment bank आखिरकार होते क्या है, इस पे question भी आया था, UPSC prelim 2016 में, देखें यह एक तरह की bank ही है, और यह concept इजाद किया गया था RBI के द्वारा में, और इसमें देखें एक तरह की limit है, एक लाग से उपर रुपे customer नहीं करा सकते, तो एक परकार से देखें, दूर दराज के लोगों में, जो migrants होते हैं, उनको सिरफ यह थोड़ी बहुत bank की services उपलब् सकते हैं, online banking भी करवा सकते हैं, mobile banking भी करवा सकते हैं, और ATL ने अपना first live payment bank, तो ऐसा question आ सकता है कि किस ने पहला payment bank बनाया, हाला कि वैसे तो ज़्यादा पहला, यह इस तरह की चीज़े SSE में ज़्यादा पूछी जाती है, फिर भी थोड़ा सा, लेकिन UPSC concept पर ज़्याद payment bank आखिर है क्या, और SSE bank जैसे exams facts पर focus करते हैं, पहला कौन, दूसरा कौन, तीसरा कौन, मलब इस तरह का कोई pattern नहीं है, मलब कहने का मतलब यह है कि हमें तो सब कुछ ही करना है, इसलिए तभी तो हमने डिसकुस किया, और IIP का देखिया index होता क्या, IIP के यहाँ पर आंकड में क्या-क्या growth हुआ, क्या कम हुआ, composite indicator यह है, short term changes को measure करता है, volume of production भी देखता है, उपर से compile किसके द्वारा किया दाता है, यह important है, CSO के द्वारा यह compile किया दाता है, central statistical organization, और 6 हफते का इसमें time lag होता है, और industrial sector की यह performance show करता है, और core sector, देखे, इसमें वैसे तो काफी सारे sectors होते हैं, लेकिन जो 8 core industries होती है, उसका weight 38% है, 8 core industries कौन सी हम discuss काफी बार कोच कोई है, जैसे की electricity, steel, refinery products, crude oil, coal, cement, natural gas, fertilizers, यह सारी हम discuss कर चुके है, PIB की एक news है, PINACA rocket converted to a guided PINACA, देखे, PINACA है क्या वैसे, PINACA के बार हम जान लेते हैं, जो successful हो हो तो चलो, होते ही रहते ह है, PINACA है, एक multiple rocket launcher है, इंडिया में produce किया जाता है, यह बनाया कि इसके दवारा गया, इंडिया आर्मी के लिए, और maximum range जो है इसकी, वो है 40 km, for mark 1 and 65 km for mark 2, और देखे, यह एक तरह के 44 second में 12 rockets यह दाग सकता है, तो एक तरह का rocket launcher है, यह multiple rocket launcher, और यह देखे, कारगिल वार के टेटर ट्रक आपने देखा होगा कि कई बार trade में भी दिखाते हैं कि एक ट्रक आता है, उसके उपर जो rocket launcher है, वो पीछे होता है, इस तरह की picture आपने देखी होगी कभी, तो बस यह याद रखेगा, पिनाका पर question आता है, तो क्या होता है, उसके बाद में एक festival घाना में और ओर्गनाईज किया जाता है, देखिया, हाल फिलाल में दो तीन देशों में, कमबोडिया में भी हुआ था, question बनता है, तो जारा से जादा ऐसा बन सकता है, कौन-कौन से देशों में इंडिया festival और इस तरह से बनाया जाता है, और रोतक में इस बार हो रहा है, और इस बार क जो हमारी मैपिंग चल रही है, उसमें से देख लेते हैं, अरकान माउंटेंज, अरकान माउंटेंज से एक तरह की माउंटेंज है, जो मयमार है, उसके वैस्ट में यह है, और राकी स्टेट और जो शेंटरल बर्मा है, उसके बीच में है, और एक बहुत तरह की पैरलेल र यहां पे जो मैं मांक कर रहा हूँ देखे यहां पे इंडिया के साथ जो लगते हैं तो यह दोनों में है इंडिया में भी है और मेंअमार में भी है और जाती कहां है देखे उसके बाद में यह क्या है एक important जो बात है यह पैes mountains are submerged into the way of塔 बंगाल की खाड़ी में सममर्ड यह हो जाते हैं एक लंबे स्ट्रेच के बाब में और दुबारा से इमर्ज होते हैं अंडमान और निकोबार की फोम में अंडबान और निकोबार देखिए अराकान मौंटिल्स का पार्ट है आपको ये फेक्ट ध्यान में रखना चाहिए ये देखिए साफ साफ लिखा है यहाँ पे समर्जड हो जाते हैं बंगाल की खाड़ी में और अंडवार निकोबार के रूप में फिर से उभर के आते हैं ये और देखिए सान हिल्स तो इनको देखिए हाई लैंड्स भी कह रहते हैं सान प्लैट्यू भी कह रहते हैं ये भी मयामार और थाइलैंड के बॉर्डर पर है य आगे क्या है एक एयराविडी रीवर वि काफी famous है मयामार की पूछी जा सकती है यहां मैअमार जाती है दो लगियों के दो लगियाス कि मेर्ट regen मेर मिन ट estavam उसके बाद में यह बनती है कौने चिख लेता पहले, यह देखें, यह सिधी North to South जाती है, और मैं हमार के अंदर में है, और largest river है country की, और काफी commercially important waterway है यहां से, जो जैसे हमारे देश में waterway है, वैसे ही इनके देश का काफी important यह waterway है, और delta बनाती है, अंडबान C में गिरती है, तो यहां पर देख लीजिए, यहां से जात है, और अंडबान C में जीते हैं, आपर delta बनाती है, अंडबान C में जाके, और Chinwain जो है, इसकी important tributary है, और Chinwain की जो एक important tributary है, वो मनीपूरी, यहांने, देखें, हमारे देश से मनीपूरी जाती है, वो Chinwain के अंदर मिल जाती है, और Chinwain जो जाती है, फिर वो अंग है उनमें से एक है ECOSOC और यह responsible है यह सारी की सारी जो economy, social, and related work यूँन के को coordinate करती है यानि जो 15 UN की specialized agencies है अभी देखेंगे को कौन कौन सी 15 UN की जो specialized agencies हैं उनके economic और social work से related चीजों को यह coordinate करती है इस organization का नाम है United Nations Economic and Social Council चोहमन इसके member है 54 और कब-कब sensors रखती है यह तो important है नहीं Central एक तरह के Central form है यहाँ पे discuss करते हैं NGOs या फिर जो policy formulators है या फिर जो भी national international countries है बस यह ही है तो यहाँ पे देख लीजिए यह है हमारा EcoSock और 1945 में मनी थी यह तो शीज़ें वैसी है simple सी अब यह देखिए UN के 6 अंग कौन-कौन से हैं और हमने कौन-कौन से इसमें से discuss कर लिए ICGI है हम यह इसको discuss कर चुके हैं और आज इसको discuss कर लिया यह US के 6 और चुके हैं main organs है और council भी हम discuss कर ही चुके हैं और दुबारा कर लो कोई दिक्कत नहीं है में लिए देखिए UN General Assembly UN Secretariat यह 6 organs है बस हमारा UN बचा है अब सब कुछ हमारा complete हो चुका है International Organizations में कुछ होगा तो हम कर लेंगा उसे यह इसके main जो है 17 जो यह कह रहे थे 17 organs के काम को coordinate करते हैं जिसका नाम है EcoSoc उनके economy को social work में इन organs की बात कर रहे थे यह EcoSoc के अंदर में F.U. इन्हें से आदे से ज़ादा हम discuss कर चुके हैं कि यह क्या होता है करेंगे इनको IAE हम discuss कर चुके है कई सारे हम discuss कर चुके हैं इसमें से हमारा WTO बाकी है World Bank भी हमारा बाकी है वैसे देखे अगला जो टोपिक है वो social issues का है जुलाई के इसमें सबसे इपोर्टन जो टोपिक आता है वो NEET का आता है National Elisibility Come Entrance Test पिछले साल जुलाई में इस पर काफी विवाद उठा था एक परकार से जो AI PMT का टेस्ट था पहले होता था medical के लिए उसको unified किया गया था सरकार ने एक lab बना के जो undergraduate students है उनके लिए भी जो लेते हैं बाद में और जो post graduate है उनके लिए भी तो उसके देखिए इस पर काफी चीज़े उठी थी कि अब जो जैसे पहले किया था सारे states में अलग-अलग test होते थे AI PMT के आप में देखा होगा कि जो medical के universities हैं जो states हैं अलग-अलग test होते थे मैं तमिल आडू के लिए लग पंजाब के लिए लग तो central government ने ऐसा कानूल मनाया कि एक ही test होगा इसके काफी सारे issues इसमें involved हैं देखिए जो PMT के test होते हैं इसमें काफी सारे issues जिसे के पहले करते थे Medical Council of India में काफी सारे issues थे corruption होता था, capitation fees बहुत ज़्यादा, syllabus देख लीजिए important जो बात है देखिए, syllabus है, किसी में कौन सा syllabus है, test में कहीं कौन सा syllabus है तो कई जगहां देखिए, बिल्कुल linear way में exam होता था तो अच्छे students नहीं आ पाते थे फिर है language, थोड़ी language की भी दिक्कत थी और quota issue, काफी सारे issues हैं देखिए, अगर mains में लिखना हो तो quota issue, कहीं कहीं state जैसे Tamiladu में 69% का quota मिलता है, कहीं ज़्यादा quota मिलता नहीं है features क्या है, जो इन्होंने propose किया, NET को देखिए, इन्होंने का कि, uniform entrance exam हम करेंगे, और 3 languages में हो गाई है यहां पर discuss कर लेते हैं, एक second, तीन languages में हो गाई है, एक Hindi में, एक English में, और एक regional language में और MCI क्या करेगा, MCI rules frame करेगा, MCI ज़्यादा interfere नहीं करेगा, लेकिन rules frame करेगा, उस body के लिए जो भी body इस need को conduct करेगी, और उसके बाद में, उसके बाद में देखिए, जो slabbers है, उसको standardize करेंगे, कि एक ही तरह है, जैसे पूरे देश में, एक ऐसा slabbers हो, जो सबके लिए important हो, सबके लिए लाब्धायक सी धो, तो इस तरह के कुछ points हैं, जो ये use कर सकते हैं, और इसके लाबा देखिए, एक fat tax का issue काफी important house time जो चल रहा था, fat tax, यानि ऐसी चीज़ों पर tax लगाना, जिससे obesity यानि मुटापा काफी ज़्यादा आता है, केरला में इसे लगाया गया था, और इसके क happiness department, सबसे पहले इंडिया में कौन से state में आया था, याद कीजिए बताओ, यह सबसे पहले आया था, देखिए मद्यपर्देश में, हमने discuss किया, तो आपको याद रखने है, चोटे-चोटे facts, और उसके बाद में देखिए, fat tax काफी सारे issues, जैसे कि Denmark में लगाया गया था, यह वहाँ भी सफल नहीं हो पाया, और यह देखिए fat tax जैसे चीजे tax लगता है, यह किस पे लगता है, यह लगता है, जो महंगी items होती है, AC restaurants होते हैं, जैसे उस पे, माली जीए, pizza माली जीए, domino's पे लग गया, pizza hut पे लग गया, और mcdonald's पे लगता है, अब देखिए, इन समोसा खाते हैं, छोटी दुकानों पर, या फिर वो, उन पर देखिए, जो tax गया ज्यादा है, उन पर ज्यादा होता है, यह लोग तो afford कर सकते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है, कि अगर आप इनके थोड़े बहुत rate बढ़ा भी दो, तो यह लोग, जो middle class है, या फिर जो, जिन बात कर रहे हैं, फिर आगला जो एक important है, वो है, देखिए, society के इतने topic थे नहीं, जुलाई में, एक important जो है, यह हमारा है comprehensive convention और international terrorism, यह security issue का था, security में important है, हम बार बार इस convention को लाने की बात करते हैं, हम बार बार कहते हैं, कि देखिए, एक ऐसी terrorism पर एक ऐसी convention होनी चाहिए, जो किसी भी अच्छे या बूरे terrorist में फरक ना करें, जिस परकार से पागिस्तान करता है, पागिस्तान ने good Taliban और bad Taliban के बीच में differentiate कर रखा है, यानि अफगानिस्तान में जो Taliban सत्ता स्थापित करना चाहता है, वो तो देखिए, यह कहते हैं कि हम उसके साथ में हैं, हम Taliban की सत् थीके Taliban, जो पागिस्तान में अपनी सत्ता स्थापित करना चाहता है, पागिस्तान उसे कहता है, यह ठीक नहीं है, तो एक तरह से पागिस्तान फरक करता है, good Taliban के बीच में और bad Taliban के बीच में, तो इंडिया ने 1996 में कोर्शिस करीची के global convention लाई जाए terrorism के मुद्दे पर, ले इसमें देखें, यह negotiations इस पर बन नहीं पाई, और काफी विवादित यह रही, और इसका example भी दिया जाता है, कि इस परकार से जो UN है, उसका criticism होता है, कि वो इस परकार के जो मैतपून convention है, उनको पास नहीं कर पाया, तो बस यह थोड़ी बहुत इसे आप याद रखिएगा कि इंडिया इसको लाना साता था, मतलब काफी जादा इंडिया ने इसको resolution पास करवाने कोशिस करी थी, 1996 में आया था, अभी negotiation कमेटीम है, मेंस में इसका point आप लिख सकते हो, तो अभी हमारा जो पिछला रह गया था, कल हम discuss नहीं कर पाई थे, तो 12 जनवरी का जो है, वो ज